नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त रवि वंशी आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल Ravi Tech Studio में। तो दोस्तों आज का वीडियो फिर एक नए टाइटल, एक ऐसी गोल्डन अपॉर्चुनिटी को लेके आया हूं कि बैंक में आप एक एक अप्रेंटिस की तरह काम कर सकते हैं और काफ़ी वैकेंसी है दोस्तों। और उन सब के लिए जिन्हें जस्ट टेन प्लस टू किया है, कोई डिग्री नहीं चाहिए, कोई डिप्लोमा नहीं चाहिए, केवल आपने क्या किया हो, इंटर पास की हो, टेन प्लस टू पास किया हो, उनके लिए अप्रेंटिसशिप बनने का एक मौका है। अप्रेंटिस की तरह अगर आप उसमें बैंक में काम कर लेते हैं तो आपको वरीयता मिलती है जब भी वैकेंसी आती है। तो ये वैकेंसी जो है पंजाब एंड सिंध बैंक में आई है, जैसा कि यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट में आप देख रहे हैं। तो आगे बढ़ने से पहले मैं सब साथियों से, ऐसे साथियों जो पहली बार मेरे चैनल पर आ रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें। ज़्यादातर वीडियोस में गवर्नमेंट जॉब पे लेकर आता रहता हूँ, सबसे पहले आपके पास में आएंगे। तो चलिए साथियों, फास्ट वे में करते हैं स्टार्ट। आज का ये एडवर्टाइजमेंट या नोटिस, ये नोटिफिकेशन आ चुका है, मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दूंगा। तो कैंडिडेट को पहले एडवाइस किया जाता है, वो सबसे पहले अगर अप्रेंटिस के लिए जब भी आप अप्लाई कर रहे हैं तो अपने आप को पहले रजिस्टर कराना पड़ेगा। Apprenticeship India dot com dot यहाँ पे चले जाइए, या फिर N A T S dot education dot gov dot in, इन दोनों में जाके अपने आप को रजिस्टर कराना पड़ेगा। ठीक है, अगर आपने 16 अक्टूबर तक रजिस्टर नहीं कराया है तो 16 अक्टूबर के बाद में, मतलब इसमें रजिस्ट्री 16 अक्टूबर के बाद में होनी है। ठीक है, अगर आपने पहले नहीं कराया है, पहले से करा के रखा है तो ठीक है, वही चीज़ यूज़ हो जाएगी। ठीक है, ज़रूरी है कैंडिडेट को अपना प्रोफाइल कंप्लीट करना है हंड्रेड परसेंट इन पोर्टल पे। वहाँ पे सारी डिटेल देनी पड़ेगी आपको, कहाँ से आपने इंटर की है, वो सारी फ़ोटो, सिग्नेचर, सारी चीज़ वहाँ पे अपलोड हो जाएगी। ठीक है, अब online एप्लीकेशन इन बैंक के लिए 16 अक्टूबर से स्टार्ट हो चुका है। आज वीडियो में 20 को बना रहा हूँ, लास्ट डेट इसकी इकतीस अक्टूबर रखी गई है सारे मॉडिफिकेशन के साथ में। ठीक है, अब वैकेंसी की बात कर लेते हैं। तो वैकेंसी देखिए, दिल्ली में 30 वैकेंसी हैं, जिनको डिवाइड कर दिया गया है। एससी में चार, एसटी को दो, ओबीसी को आठ, इकोनॉमी के सेक्शन थ्री, जनरल कैटेगरी को थर्टीन, टोटल तीस वैकेंसी हैं। वहीं पे पंजाब में सत्तर वैकेंसी हैं, जिनको यहाँ डिवाइड कर दिया गया। तो टोटल वैकेंसी सौ है, सौ वैकेंसी निकली है अप्रेंटिस की। दिल्ली और पंजाब दो रीजन्स में आपको वैकेंसी दी गई है, जहाँ पे आप ज्वाइन कर सकते हैं। अब चलिए डिस्ट्रिक्ट वाइज वैकेंसी देख लेते हैं। तो देखिए पंजाब के अंदर में सत्तर जो वैकेंसी है वो ऐसे डिवाइड कर दी हैं। गुरदासपुर में बारह, फरीदकोट में सात, अमृतसर में पाँच, बठिंडा में छः, होशियारपुर में सात, जालंधर में सात, लुधियाना में आठ, पटियाला में पाँच, तरन तारण में तीन, मोहाली में दो, रोपड़ में दो, फतेहगढ़ साहिब में दो, कपूरथला में दो, संगरूर में दो। दिल्ली की तीस वैकेंसी को साउथ ईस्ट में पंद्रह और नॉर्थ और वेस्ट में पंद्रह, टोटल सौ वैकेंसी यहाँ पे हो जाती हैं। कैंडिडेट केवल एक स्टेट के लिए अप्लाई कर सकता है। ठीक है, अगर आप मोर देन One application should be submitted any candidate, ठीक है। यहाँ क्लियर कर दिया, candidate can apply for only one state, एक स्टेट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, एक से ज़्यादा के लिए नहीं, इस चीज़ का ध्यान रखेंगे, ठीक है। अब चलिए इसमें जो रिजर्वेशन है, पर्सनल बेंचमार्क डिसेबिलिटी को रिजर्वेशन दिया गया है, ठीक है। और करस्पॉन्डिंग कैटेगरी में देखिए पर्सनल डिसेबिलिटी के लिए केवल यहाँ पे दिया गया है, पंजाब में दो वैकेंसी केवल रिजर्व है, ठीक है, पर्सनल बेंचमार्क डिसेबिलिटी के लिए पैरेलल इसी में से सत्तर में से भरी जानी है, ठीक है। मल्टीपल एप्लीकेशन जो आपने भरेंगे उसमें से लेटेस्ट जो आपका एप्लीकेशन होगा, जैसे आप कोई बंदा दो दो तीन तीन बार अप्लाई कर देता है तो उसमें जो सबसे लास्ट में अप्लाई किया होगा उसी को कंसिडर किया जाएगा, ठीक। अब चलिए जो यहाँ पर जो ये कोड दिए गए थे V I H I O C M D I D, इसका डिटेल में यहाँ पर दे दिया गया है। वी आई मतलब विजुअल इम्पेयर्ड हो जाता है, एच आई हियरिंग इम्पेयर्ड हो जाता है, ऑर्थोपेडिकली चैलेंज हो जाएगा, I D का मतलब इंटेलेक्चुअली डिसेबिलिटी है, एम डी मल्टीपल डिसेबिलिटी है। तो अगर आप में कोई डिसेबिलिटी है तो केवल और केवल पंजाब में वैकेंसी है, दो दो निकली है विजुअल इम्पेयर्ड के लिए दो, हियरिंग जो जिन्हें सुनने में थोड़ा कम आता है दो, या फिर ओसी का मतलब यहाँ से देख लीजिएगा, ओसी का मतलब ऑर्थोपेडिकली आपको चलने में घुटने घुटने टूटे हुए हैं, टेढ़े हैं तो दो, और मल्टीपल डिसेबिलिटी के लिए दो वैकेंसी। इस तरह से ये वैकेंसी यहाँ पे निकली हुई है, उस हिसाब से आपको भरना है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, भारतीय सिटीजन होने चाहिए, या फिर आप नेपाल के भी हैं फिर भी अप्लाई कर सकते हैं, भूटान तिब्बतन से आए हैं यहाँ पर रहने के उद्देश्य से, जाम्बिया मालावी से भी निकल के आए हैं और इंडिया की नागरिकता लेके आप रह रहे हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। कट ऑफ डेट है जो आपकी एज की एक अक्टूबर 2024 रखी गई है, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए मिनिमम जो है 20 साल और मैक्सिमम 28 साल, इसके बीच में अगर आपकी एज आ रही है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इसमें कुछ रिलैक्सेशन है अपर एज में S C S T O B C person with disability को। कट ऑफ डेट 31 अक्टूबर 2024 है। एजुकेशन आपकी रेगुलर ग्रेजुएशन हो, किसी भी डिसिप्लिन से चलेगा, किसी भी यूनिवर्सिटी से आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट है तो बिल्कुल आप अप्लाई कर सकते हैं। अब चलिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो मेंशन की गई है वो किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से होनी चाहिए, किसी अननोन बोर्ड से नहीं। रिकॉग्नाइज होगा, भारत गवर्नमेंट उसको रिकॉग्नाइज करता है, अप्रूव्ड यूनिवर्सिटी बोर्ड वहाँ से आपने किया हो, ठीक है। रिजल्ट्स जो हैं आपके, आपने क्वालिफाई कर लिए हों वही अप्लाई करें। और आपके जो परसेंटेज है, आप चाहे आपको सी जी पी ए मिलता हो, उसको कन्वर्ट करके आपको परसेंटेज में ही फिल करना है। जैसे आपकी परसेंटेज 59.99 आ रही है तो उसको 60% क्लेम नहीं करना है, ये 60% से लेस ही रहेगा। जैसे 54.99 है वो 55 नहीं लिखना है आपको, एग्जैक्ट नंबर आपको मेंशन करना है, ठीक है। अब देखिए कैटेगरी वाइज एज रिलैक्सेशन की बात हो रही थी, शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब के लिए पाँच साल की छूट मिलती है अपर एज लिमिट में, ओबीसी को तीन साल की, अगर आप डिजेबिलिटी से हैं तो दस साल की आपको मिल जाती है एज रिलैक्सेशन में। अगर आप विधवा हैं, ठीक है, विधवा वुमेन हैं, लीगली सेपरेट हो चुकी हैं अपने हस्बैंड से और आपने दोबारा मैरिज नहीं की है, तो आपकी जो एज कंसेशन है पैंतीस साल की एज तक आप आ, मतलब भर सकते हैं। और पैंतीस साल से ऊपर जो है जनरल इकोनॉमिक वीकर सेक्शन में पैंतीस हो गया, वहीं अड़तीस साल तक ओबीसी के लिए और चालीस साल की एज तक एससी एसटी वाले भर सकते हैं। अगर आप उन्नीस सौ चौरासी दंगे से दंगे के विक्टिम्स हैं तो आपको पाँच साल की एडिशनल छूट मिलेगी अपर एज लिमिट में, ठीक है। इसके रिलेवेंट आपको सर्टिफिकेट भी प्रोड्यूस करने पड़ेंगे। इसके साथ रिजर्वेशन जो है एस टी ओ बी सी के लिए रिजर्वेशन रहेगा, इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के लिए भी कुछ सीट रिजर्व रहेंगी। अब चलिए आपको ये सर्टिफिकेट कहाँ से लाने हैं, आपको इसके कॉम्पिटेंट सर्टिफिकेट आपको district magistrate, additional district magistrate, collector, deputy tehsildar से नीचे नहीं लेना, तहसीलदार से ऊपर की रैंक वालों से ही बनवाने हैं, ठीक है। ये लेके आने हैं आपको। बेंचमार्क डिसेबिलिटी तो उसका भी कॉम्पिटेंट सर्टिफिकेट है, प्रोफार्मा है, उसी में बनवा के लाना है। अब चलिए सबसे पहले करना क्या है, आपको अपना प्रोफाइल जनरेट करना है। अप्रेंटिस की वेबसाइट पे, एन ए टी एस की वेबसाइट पे जाएंगे, वहाँ आपको प्रोफाइल जनरेट करना है और उसके बाद यहाँ पे अप्लाई करना है बैंक के लिए। जो आपकी टेन्योर रहेगा ट्रेनिंग का वो बारह महीने का रहेगा, हर महीने आपको नौ हज़ार रुपये मिलेंगे स्टाइपेंड के रूप में। टाइम ड्राइविंग रहेगा, दस बजे बैंक में पहुंचना है और पाँच बजे आप फ्री हो जाएंगे, ठीक है। ओवर टाइम अलाउड नहीं है। लीव जो है हर महीने एक कैजुअल लीव आपको दी जा सकती है, अगर कोई इमरजेंसी आती है तो इकट्ठी चार कैजुअल लीव आप ले सकते हैं, ठीक है। हॉलीडे जो बैंक के हॉलीडे होंगे वो सब आपको मिलेगा, ठीक है। अब आप सिलेक्शन प्रोसीजर है, जो सिलेक्शन प्रोसीजर होगा आपके मार्क्स के बेस पे और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बेस पे आपका सिलेक्शन होगा। एक मेरिट लिस्ट बनेगी, उस हिसाब से आपको ज्वाइनिंग मिल जाएगी। अब इसमें जो काम करना है वो आपको रेगुलर काम करना है और जब आप यहाँ काम कर रहे हैं तो आप एक अप्रेंटिस, एक ट्रेनी हो, आप अपने आप को वर्कर क्लेम नहीं कर सकते या ना ही आप बैंकों को क्लेम कर सकते कि वो आपको लेगी ही लेगी एज परमानेंट वैकेंसी के लिए। आप एक अप्रेंटिस हैं, एक साल के लिए आपकी सिलेक्शन यहाँ पे है, आप सीख सकते हैं सारी चीज़ें। आपका कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट भी हो सकता है, ठीक है। वैसे तो एक साल में टर्मिनेट होगा, अगर आप काम नहीं कर पा रहे हैं तो आपको सात दिन का अल्टीमेटम देके आपका कॉन्ट्रैक्ट क्या है ना टर्मिनेट किया जा सकता है, टर्मिनेट कर सकती है बैंक कभी भी। अगर आपको छोड़ना है बैंक तो पंद्रह पंद्रह दिन का आपको नोटिस पीरियड देना पड़ेगा। फिजिकल मेडिकली आप फिट होने चाहिए तभी इस इसके लिए आप अप्लाई करें। केवल पंजाब में वैकेंसी निकली है फिजिकली डिसेबिलिटी के लिए, अदर जो है हरियाणा वगैरह में तो आपको प्रॉपर तरीके से भरना है, मतलब प्रॉपर तरीके से फिट होने चाहिए। तो ये सारी डिटेल है जो मैंने मोस्टली डिटेल यहाँ कवर कर ली है। जब आप अप्लाई कर रहे हो तो आपको एप्लीकेशन फ़ीस लगेगी S C S T P W person benchmark disability के लिए हंड्रेड रुपये का फीस लगेगा। उस पर जो टैक्सेस होंगे पेमेंट गेटवे के वो लगेंगे। जनरल कैटेगरी, इकोनॉमी के सेक्शन और ओबीसी के लिए दो सौ रुपये फीस रखी गई है एप्लीकेशन की, जो आप अप्लाई करेंगे उस दौरान आपको देनी पड़ेगी। अप्लाई कैसे करना है, आपको जाना है Punjab and Sind bank dot co dot in, ये ऑफिशियल वेबसाइट है, इस पर क्लिक करके जाएंगे। वहाँ पर एक रनिंग न्यूज़ आ रही होगी अप्रेंटिस रिक्रूटमेंट, उस पर क्लिक कीजिए। उसके बाद सारे इंस्ट्रक्शन पढ़ने हैं, फिर सारी डिटेल उसमें भरनी है। भरने के बाद में वहाँ पे आपको सर्टिफिकेट भी अपलोड करने हैं। सर्टिफिकेट आपके हो गए, आपके एजुकेशन सर्टिफिकेट हो जाएंगे, वो देने हैं, ठीक है। आपके पास में आधार कार्ड होना चाहिए, वो ज़रूरी है। गवर्नमेंट आईडी जो है, ड्राइविंग लाइसेंस, वोटर कार्ड और पैन कार्ड, ये भी चल सकता है। वैलिड पर्सनल ईमेल आईडी आपकी खुद की होनी चाहिए, मोबाइल नंबर और पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ लगेगा, ये ज़रूरी है। अप्लाई करने से पहले आपके पास में ये होने चाहिए। बैंक अकाउंट की डिटेल भी आपको देनी पड़ेगी वहाँ पे। तो ये सारी पहले ही अपनी इकट्ठी कर लीजिए डिटेल, उसके बाद अप्लाई करें। सबसे पहले आपको जाना है NATS, national apprentice की जो वेबसाइट है उस पर जाके उस पोर्टल पे अपने आप को रजिस्टर कर लेना है। रजिस्टर करने के बाद में आपको बैंक की वेबसाइट पे आना है, वहाँ पे आपको अप्लाई करना है ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर से, ठीक है। सिग्नेचर जो है वो आपका कैपिटल लेटर में नहीं करना है, रनिंग लेटर में आपको सिग्नेचर करना है। उसके साथ हम एक डिक्लेरेशन आपको देना पड़ेगा। डिक्लेरेशन का जो फॉर्मेट यहाँ दिया गया है, आई आपका यहाँ नाम, hereby declare that all the information submitted by me in the application form is correct, true and valid. I will present the supported document when is required. मतलब इसका कहने का मतलब है जो भी मैं डिटेल अपने फॉर्म में भर रहा हूँ ये करेक्ट है, मैं, मैं जो जानता हूँ उस वजह से करेक्ट है और सही है। इसके रेलेवेंट में जो डॉक्यूमेंट है, जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा तो मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। और जो इमेज आपके फोटो सिग्नेचर की है वो पीएनजी या जेपीजी, जेपीजी फॉर्मेट में रख सकते हैं। सारे डॉक्यूमेंट जो स्कैन किए हैं वो पीडीएफ फॉर्मेट में होंगे जो आपको अपलोड करने हैं, ठीक है। Name of the candidate, father, husband का नेम, ये आपको करेक्टली भरने हैं, ठीक है, बाद में चेंज नहीं होंगे। और वही लिखने हैं जो आपके एजुकेशन सर्टिफिकेट में है। जैसे टेंथ में जो नाम है वही नाम देना है, आपके पिताजी का जो नाम मेंशन है वही मेंशन आपको करना है एप्लीकेशन में, क्योंकि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के दौरान अगर मिसमैच पाया जाता है तो आपका जो कैंडिडेचर है कैंसिल कर दिया जाएगा। कोई भी एप्लीकेशन है ऑफलाइन नहीं होगा, online करना है। इनकम्प्लीट एप्लीकेशन होंगे उनको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। मल्टीपल एप्लीकेशन आप डाल रहे हैं तो लास्ट जो एप्लीकेशन होगा उसको कंसिडर किया जाएगा, ठीक है। केवल सिंगल ही एप्लीकेशन देना है। अब चलिए लास्ट डेट है जो इकतीस अक्टूबर है, उससे पहले बिल्कुल आप अप्लाई कर लीजिएगा। अप्लाई करने का प्रोसीजर मैं पहले ही बता दिया हूँ। बैंक की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके आपको अप्लाई करना है, सारे सर्टिफिकेट वहाँ पे देने हैं और उसके बाद पेमेंट करना है online आपको फीस का। जैसे एस सी एस टी के लिए मैं बताया था पर्सन विद डिसेबिलिटी के लिए सौ रुपये और बाकी ओ बी सी, जनरल और इकोनॉमी का सेक्शन के लिए दो सौ रुपये की फ़ीस है जो online पेमेंट आपको करना है। तो ये सारी चीज़ें हो गई। अब डॉक्यूमेंट जो हैं वो आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में क्या क्या लेके आना है, आपको टेंथ का सर्टिफिकेट लाना है, आपकी डेट ऑफ बर्थ के सपोर्ट के लिए प्रिंट आउट लेके आना है कॉन्ट्रैक्ट का, इनकम असेट सर्टिफिकेट लेके आना है अगर आप इकोनॉमी वीकर सेक्शन में अप्लाई कर रहे हैं, एज रिलैक्सेशन चाहते हैं उसका भी एक सर्टिफिकेट लेके आना है, कम्युनिटी की सर्टिफिकेट आपका लगेगा ही लगेगा जो किस कैटेगरी से हो ये ज़रूरी है। फोटो आइडेंटिटी प्रूफ आपका एक लगेगा, आधार कार्ड, पैन कार्ड या ड्राइविंग लाइसेंस, दो पासपोर्ट साइज़ के कलर्ड फोटोग्राफ लेके आने हैं, ठीक है।
जो कि आपने एन पोर्टल पे ही अपलोड किए होंगे, वही सेम फोटो आपके पास होना चाहिए और कोई रिलेवेंट डॉक्यूमेंट होगा तो वो देना है। तो ये सारी चीज़ हो गई डॉक्यूमेंट देने का, और ज़्यादातर जो इंस्ट्रक्शन है मैंने इसमें कवर कर लिए हैं। तो दोस्तों एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, अप्लाई ज़रूर कर लीजिएगा। इकतीस अक्टूबर इसकी लास्ट डेट है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई अपडेट। तब नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।